दोस्तों, आज के वीडियो में प्रसिद्ध नदियों के किनारे बसे प्रसिद्ध शहरों के बारे में जानेंगे, क्योंकि एग्जाम में अक्सर क्वेश्चन इससे पूछे जाते हैं और इससे क्वेश्चन तो बनता ही है एग्जाम में। तो शुरू करते हैं। सरयू नदी के किनारे अयोध्या जैसे शहर बसा हुआ है। यमुना नदी के किनारे आगरा शहर बसा हुआ है और गोमती नदी के किनारे लखनऊ शहर बसा हुआ है। यमुना नदी के किनारे मथुरा शहर बसा हुआ है। झेलम नदी के किनारे श्रीनगर शहर बसा हुआ है। ताप्ती नदी के किनारे सूरत शहर बसा हुआ है। कावेरी नदी के किनारे श्रीरंगा पटना सिटी बसा हुआ है। कावेरी नदी के किनारे तिरुचिरापल्ली सिटी बसा हुआ है और शिप्रा नदी के किनारे उज्जैन शहर बसा हुआ है। और गंगा नदी के किनारे उत्तराखंड में ऋषिकेश और हरिद्वार बसा हुआ है, जहाँ पे तीर्थ स्थल भी है। और गंगा नदी किनारे उत्तर प्रदेश में कानपुर, प्रयागराज, बनारसी और कन्नौज जैसे शहर बसा हुआ है। प्रयागराज को इलाहाबाद के नाम से भी जाना जाता है। और बिहार में गंगा नदी किनारे बक्सर, पटना और मुंगेर जैसे शहर बसा हुआ है। और वेस्ट बंगाल में गंगा नदी किनारे Farakka, Murshidabad, Plassey, Nabadwip, Kolkata, Diamond Harbour city और गंगा सागर जैसे शहर बसा हुआ है। और गंगा सागर जो है वो वेस्ट बंगाल के आइलैंड के पास बसा हुआ है। और गंगा नदी को बांग्लादेश में पद्मा के नाम से जाना जाता है, जब गंगा नदी बांग्लादेश में इंटर करती है तो। अब ब्रह्मपुत्र नदी किनारे डिब्रूगढ़, तेजपुर और गुवाहाटी जैसे शहर बसा हुआ है, जो असम का शहर है। और बांग्लादेश में ब्रह्मपुत्र नदी को जमुना, असम में ब्रह्मपुत्र, तिब्बत में तसांगपो या सांपो और चीन में यालू तसांग के नाम से जाना जाता है।
तो दोस्तों, हंसते रहिए और हंसाते रहिए और डेली हमारा वीडियो सुबह 6 से लेकर 9 बजे के बीच पाते रहिए। तो जय हिंद।